बलोवान आदरो यसो नसाद गुरु पदाम भोजे सुरुतोई रोपिता सो सास्त्रोईव किष्णे भक्ती नजायते गुरुर अने ग्रह नईव पमान भूर्ण पसानते सिसिल भक्तिशिद्धान्तो सरश्वति गूश्वामी ठाकूर पहुपाज्जी न बताएं गुरु तत्तो में संपूर्ण सुपतिष्चित नहीं होने के कारण हरी भजन बास्तवी गूप में सुरुवात्व नहीं होता है सिसिल भक्तिशिद्धान्तो सरश्वति गूश्वामी ठाकूर पहुपाज गौडिय गुश्वतिजी न बताएं गुरु तत्तो में शंपूर्ण रूप में सुपतिष्चित नहीं होने से गुरु हजन सुरु नहीं होता गुरु कीपा के द्वारा जगत में ऐसा कोई बस्तू नहीं है जो मिलता नहीं सिसीलो वक्ति शिद्धान तो सरश्वति गुश्वामी जागू जी न बताएं जे गुरु शिवा के द्वारा संपूर्ण सिद्धी प्राप्त कर सकता है इसमें कोई संद्य हो नहीं है गौडिय मट गौडिय मट के अंदर जितना सारे भक्त लोग है इन लोग का परिश्वम उद्ययस्त परिश्वम सुबे साम इतना परिश्वम के बाद जो थोड़ा बहुत भिक्षा आता है एक च्वान्नी तक भी पूरा के पूरा राधा गोविंद गोर हरी का शेवा में उस्सर की किया जाता है सिला पहपाज जी आक्सर कहते थे गोर्या मट का जितना सारे ब्रह्मोचारी है सन्नासी लोग है जो सब डेडिकेटेट सोल अपने को गुरुचरण में समर्पित कर दिया समर्पित आत्मा जिसको भागवत में गुरुदेवत आत्मा गुरु सर्वस्व है गुरु मेरा प्रान है गुरु मेरा हिर्दय है सब कुछ गुरु जी है जो सिनिवा साचाज्य जी ने बताया पहले स्लोक देके सुरू किया था बलवान आदरो यसो नसाद गुरु पधा मुझे सुत्वई रोपी सास्टरेर किष्णे भक्ति नजायत किष्ण चरण में एक बूंद भी भक्ति नहीं होगा सिला पहुपाजी कहते थे गोर्यमट के जितना सारे डेडिकेटर सोल है समर्पित आत्मा ये लोगों को फूपाजीन आदेश किये है ये समाज के जितना सारे बद्धुजीव है ये सब बद्धुजीव का उधार करने के लिए ये सब बद्धुजीव का उधार कल्प में आप लोगों को त्यार रहना है ग्यालन ग्यालन ब्लाट देना है ये सब समाज का एक एक वद्धुजीव का उधार करने के लिए गोर्यमट का जो डेडिकेटर सोल उस्वर्ग की समर्पित आत्मा है ये लोग ग्यालन ग्यालन ब्लाट अपना खून पसीना देने के लिए त्यार रहे हर वकत नहीं तो गोर्यमट का है यह नहीं सीचोईतन महापपुजे संकीतन जग्यो आईजन किये सिवा संगन में दिखाया नित्त है फिर भी ये लिला में दिखाये संकीतन जग्यों का प्रजलन किया है ये संकीतन जग्यागनी में गोर्यमट का एक एक डेडिकेट शोल समर्पित आत्मा अपना जीवन जिन्दिगी को निछावर करने के लिए त्यार है हर वकत, anytime, they can give their life for the sake of चैतन महाप्रभू इनके संकीतन जग्यों के लिए पोपाज जी और आगे चल कर बताएं I can calm down to any level for the actual preaching of चैतन महाप्रभू का जो बानी है आचार आदर से है इसको समाज में स्थापना करने के लिए सब कोई को दिखाने के लिए मार्ग दिखाने के लिए चैतन नवानी के लिए हमको अगर किसी level पे उतारना परे हम राजी है इसमें जितना सारे समाज का आदमी मेरा बदनामी कर दे मेरा कोई आपत्ती नहीं है क्योंकि किश्ण भजन में इतना ताकत है अद्भूत एक्चमतकार शक्ती है जहां समाज का रिती निती आचार आदरसो समाज का इसको उलंगन करके हम किश्ण से बाब में चलंग लगा दे तो इसमें समाज का आदमी मेरा बड़ा भारी अपत्ती करे निंदा करे पौपात कहते हैं इसमें हमको सेलामत है हम इसको भी आनन्द के स्वासिकर कर रहा हूँ अगर समाज का आदमी मेरा निंदा करे समाज का आदमी जो morality, standard जो चिंतन करता है वो भी अगर किश्ण चिंतन से बाहर है गोर्यमट में उसका कोई value नहीं है कोई कीमत नहीं है जो महापूरुष्च का जीवन जिंदेगी हमारा सामने एक आदर स्व बन के रह गिया है सिलब होपाजी चले गएं सिलब वक्तिविनो ट्रा कुछ चले गएं सिलब अरबद को स्वी महराच चले गएं हमारा सारे गुरुबर्ग एक एक करके चले गएं लेकिन they are all like milestone हमारा सामने एक-एक उद्धारन milestone छोड़के गिया तुम इसको देखो और अंतिम आखरी रास्ता या अंतिम लक्ष में पहुँच जाओ ये सब तुम्हारा लिए milestone है एक-एक करके जीवन जिन्दे की देखो इननों क्या किया ये महारा जी क्या किया ओ महारा जी क्या किया और तुम धीरे धीरे ये सब milestone देखते देखते अपना मंजिल अपना जो जगा है बैखुंठ जगत में अब चले याओ काल जो चर्चा सुरू किया था पूरा हो नहीं पाया संभ़ भी नहीं जिसमें और सारे चीज कहने का है विचार इसमें बाईु पूरान का एक स्लोग आता है जिसमें लिखा हुआ है आची नोती यो स्वास्त वार्थम सयम आचरे स्थापवती ओपी सयम आचरते यसमात आचर यो स्तेनों किरते था इस स्लोग का विशेश है वेरी इंपोर्टन स्लोग बहुत उच्छा बिचार इसका अंदर में है काल भी बताया था सब्द ब्रह्मो परफ ब्रह्मो निश्णा तो नहीं होने से आचाज्यों का काम करना संभव नहीं सब्द ब्रह्मो मतलब भगवान का सब्द शरूप है और चैतर्न भागवत में और सबकी जगा है लिखा हुआ है कलिकाले नाम रूपे किष्ण अवतार भागवत जी महापुरान भी भगवान का सब्दिक अवतार है इसमें कोई संद्यों नहीं है भगवान का सब्द मुर्ती और भगवान का जो सरूप और विग्रहो सब दिखाई पड़ता है सब एक ही है एक बिशेश इसमें है जो सब्दिक अवतार है वो बद्दो जीबु के लिए और वेसी ज़्यादा कीपा कर सकते हैं सब्दो सब्दो को उपार इतना सारे पावर है ये ये बद्दो जीब का हिरदय में प्रविष्ट होकर बहूत बहूत मंगल कर सकता है ये संबब है सब्दे परेच निश्णातम काल बताया था मारा सब्दे परेच निश्णातम सब्दो ब्रह्म में निश्णातो है his words in transcendental sound और सस्त्र विचार ओके ठीक है लेकिन सब्दे परे चो निसनातम परे अथत परब्रह्म में निसनातम इसका विशेश ये हैं जो स्लोक बाईपुरान से बता है इसका भी इसका सा तालूकाद has some link in between these two स्लोकाद इसमें विशेश हैं जो गुरु जी हमको दिख्षा दिये हरिनाम दिये इक्षा दिये हैं सांस्कार किये हैं बहुत विचार है इसका अंदर में समय आप लोग नहीं दिये गुरु जी अगर सिश्यों का अंदर में शेवा का भाव संचालित ना कर सके इस नौट एट अल सद्गुरू माइंड इट सद्गुरू का विशेश क्या है उन्होंने ये परो ब्रोमो का शाक्षा सेवा किये है शाक्षा सेवा का जो शाक्षा अनुभव है ये सरनागत शिश्यों का हिर्दाय में संचालित करके इसको एक्टिप करे इतना पावार आजाए शिश्यों का अंदर वो बोले हम भी गुरी जी का मापी कैसा सेवा करके रहेंगे अपना अधक्ष जो सेवा अपना अधक्ष जो सेवा बस्तू का जो शाक्षाद अनुभव है ये सद्गुरू सत्षिश्यों का हिर्दय में हर हालत में दे सकता है संचालन कर सकता है संचालित कर सकता है यही पीशेश है सद्गुरू का बाजारों में लाखो करोरों गुरू मिल सकता है लेकिन सद्गुरू ऐसा नहीं है सद्गुरू आज जिस महापुरुष का ब्रजविजय उस्वब इतना अनोखा उसका शेवा का वैशिष्ट मैं बोलते चलें तो खतम नहीं हो संभब नहीं है यह जो सेवा किया गुरु वैश्वब का भगवान का वो सेवा आदर्स्वबन के मेरा समने रह गया मेरा समने यह आदर्स्वबन के रह गया पहुपाज जी अकसर बोलते थे बद्दोजीबों का समने जब तक एक फायरिंग एक्जाम्पल जला हुआ उधारन समारा समने ना रहे बद्दोजीब का अंदर में पेरोना नहीं मिलती है आजकाल क्यों सेवा में इतना कमी है क्यों प्रमोचारी लोग रहना नहीं चाहते है किस कारण है पहुपाजी ने बार बार बोलते थे यह जब तक एक बद्दोजीब का सामने एक जला हुआ उधारन देखो सागर महाजी क्या कर रहा है जब तक एक जला हुआ जला हुआ जलता हुआ उधारन हमारा समने ना रहे तो बद्दोजीब का हिर्दाय में सेवा करने के लिए अपना जीवन जिन्देगी को देने के लिए भगवचरन में पेरोना नहीं मिलती है आर्थिक समाधन कोई समाधन है नहीं मानिटरी प्रॉब्लम इस नौट अट आ प्रॉब्लम पपाजी बोलते थे हमारा जिन्देगी का ये उद्देश्व नहीं है कि बहुत सारे एक अठा कर दो रुपिया पैसा लेके एक अठा कर दो एक जगा ये हमारा जिन्देगी का ये मकसद नहीं है अगर बहुत सारे धेर पैसा एक अठ्ठा करने के में मैं लग जाओं तो जिंदेगी में बहुत जल्दी ऐसा हालत पैदा हो जाए को मैं गूरु विश्णव चरण में अपरात कर डानों क्यूं अश्टो सिमादान धुस्टो दारिद्धम परमान जनम जितना निस्किंचन भाब को बजाय रखो अतना अच्छा है गूस्वामी लोगों ने दिखाए अगर आप मेरा साथ बहस करना सुरू कर दो पुपाजी चोवसट्य मट बनाया इतना बड़ा बड़ा गोडियमट बनाया इतना प्रुचार किया क्या ये क्या निस्किंचन भा हाट है लेकिन बड़्दोजीबों का ये भाबना का उतीत है कि इसलिए भक्तिमािष्टा कूझेन बार बार बताएं मौत मन्दित दालान बारी ना करो पुर्यास सुभ granular हें मध्यों मत्मदीत दालान। इक करने मत जाओ ये तुमारा लिए अक फासी का फंदा बन कब भागवाद में हैं मन मंदीर करे धिरम हमारा बड़ा मंदीर करो उद्वभजी को बताएं भगवाद सुन्दर यह कोई गलती नहीं है लेकिन भक्ति भी नच्ठाकुजी ने बताएं मत मंदित दालन बरिना कुरो प्रयास करने जाओ तुम बद्दो जीब हो तुम्हारा लेक फासी का पंदा बन जाएगा बहुत मुश्किल बहुत मुश्किल हो जाएगा आची नोती जो स्वासको आर्थम जो सुलोग बताएं इसका अंदर में एक बड़ा गंभीर विचार है स्थापैति ओपी किसी का अंदर में ये विचार नहीं आता ये जो स्थापैति ओपी एक बड़ किटिकल पॉइंट है खोद आचरन करे आपना आचार आदर्शो और सेबा भाप के द्वारा दुसरे को उनुप्रेणना हम दे ये संबभ है हम अपना आचार आदर्शो के दारा हमारा सामने सरना का तो किसी बैक्तिक अहेदा में एक इंप्रेशन लगा दे कि हम मर्मिट जाए फिर भी ओ ना भूले ये एक महाराज था ऐसा सेवा था ऐसा उसका आदर्शो था इसका चरित तो था यही है इंप्रेशन लगाना तमाम ए पृतिवी में जितना सारे आचार जो आज तक पैदा हुआ उसमें भक्ति शिद्धान तो सरस्वति गुष्टा में पृपाद जी का नाम सबसे उपर आएगा क्यूं राधारणी का जो विशार है वो विशार एक मात्र पृपाद जी का सामने प्रकासित होते थे रामानुजे चार्जो मात्र पृपाद जो सारे आए नंबार को सब बड़े-बड़े आचार्जो सब कोई के चरण में मेरा नमन है ऐसा नहीं कि मैं किसी को उप्रक्षा कर रहा हूं कालवी रामानुजे चार्ज्यो को बात थोड़ा भूद बताएं लेकिन विशे से हैं जब तक जहां तक आदेश्ट हुआ रामानुज अचाज्यों का उपा जितना आदेश हुआ उतना तक किया माद्द अचाज्यों के उपार जितना आदेश हुआ उतना तक किया निम्मा का चज्य जी जितना ठाकुर जी का आदेश हुआ उतना तक आदेश वालों किये लेकिन पोपाजी का अंदर में जो विशार है इस चारो अचार जो का सामने पोपाजी का जो विशार है ये साक्षाद राधारनी हमारा सामने आ जाई राधारणी जी कि जो विशार ये विचार परुपाजी का विचार का साथ एकदम एक है अथा आधारणी का विचार हमको गोर्यमत में मिला परुपाजी का पास भक्ति मीनो ठाकुर का पास स्थापईती ओपी इसका मातलब ये है तुम आचारण करो अचरन करो, आदर्षोग दिखाओ और ये आधर्षोग आचरन के द्वारा दुस्तिका हिदाए में पेरुणा संचारित करो यह अगर ना कर सके you are not successful आचारिय अपना अचरन के द्वारा दुस्तिके हिदाय में जब पेरुणा का संचारन करे इस सबसे बड़ा बीशेस चीज है नहीं तो होगा नहीं शाक्षात परात परक्रेश्वर भगवान सिकिष्णो चोईतन्य महापभू या तो सी राम चंद्र जी महाराज भगवान किष्ण चंद्र जी महाराज सारे अपना जिंदेगी में गुरु शिवा का अधर्शु दिखाए इतना ही नहीं भगवान सिकिष्णो चंद्रो सुदम अभिप्रव के सामने ये सब बात खुलाम खुला रख दिये हम लोग असिक्षा के लिए गुरोर अनुग्रहन नहीं वा पुमान पूर्ण प्रसांत है पूर्ण प्रसांत है प्रसांती सब्दों बोलने का बाद भी निश्चिंद नहीं हुआ प्रसांत मतलब प्रो लगा दिया प्रो परा अपो अनू ये जो लगाने का बाद सब्दों का टाकत बढ़ जाता ब्यकारण जिसने पढ़ा है लेकिन इधार और एक सब्दों लगाए गुरू अनो गुरहे नुईवा पुमानो पूर्ण प्रसान्त है इसलिए गुरू गुरु तक्तों का सम्मक प्रकास है एक स्लोग बड़ा सुन्दर सुनातुन को स्वामी जी ने हरी भक्ती बिलास में इस अब एक एक करके रख दिये हमारा सिख्षा के लिए क्रिपा, सिंध, सुसंग, पूर्ण, सर्व सत्तो, भुकार कहा निस्प्रियो, सर्वतो, सिध्यो, सर्व बिद्ध, विशारद, सर्व संग्सयो, संग्स्चेत्त, अनलस गुरु रायतौ यह सुनातन को स्वामी जी ने दिखाए, इस जो स्लोक बताएं, जितना भी गुरु तत्तो का एक्सिलेंट बैख्षा, यह सबसे उपड का स्लोक है इसकार में जितना सारे गुरु का क्वालिटी है, किस लिए गुरु जी आते हैं, क्या का हमने जो बैख्षा किया बैख्ग्राउंड त्वेरी किया, सारे इस लोक का अंदर में है जिसका पुरिपूर्णो रूप है हमारा, हमारा सिलसागर गुस्वी महाराज जब भी हमारा बोलने का अधिकार नहीं है, क्योंकि हमारा किस किस सहस से बुले हमने कितना प्यार किया महाराज जी को, जो हम बोले हमारा महाराज है हमारा महाराज बोलने का अधिकार कहां से हमारा हुआ जो हम बोले हमारा महराज कितना हमने अपना सेवा महराजी का समने रखा महराजी को कितना प्यार किया सिर्फ इतना ही प्रोमान किया जब महराजी हमको प्यार करते थे it's a kind of advertisement महराजी हमको प्यार करते थे बिनोत प्रभू जो हमारा वहिष्णम् महाराज जानते हैं सब जितना सारे भक्तों लोगा सब जानते हैं महाराजी बड़ा प्यार करते थे बड़ा इजोदे जब भी हम काबिल नहीं यह जो महाराजी मेरे को प्यार करते हैं यह जो हम भड़ा सवा में एड़डाइस्मिंट किया बोला ये एक advertisement है question तो ये आता है कि हमने कितना प्यार किया महाराजी हमको प्यार किया महाराजी हमको प्यार किया महाराजी हमको प्यार किया ये तो एक advertisement है हमारा दिल में महाराजी का लिए कितना प्यार है ये तो दिखने के भीशार है एक महापूरूश सारे बद्धो जीव को बुलाते हैं आओ मेरा पास बैटो खाया रहने का जगा मिला हमने इतना पृति देखा नहीं हमारा गुरु जी जाने का बाद गुरु बर्गो जाने का बाद एक ही मिला इक ही मिला हमारा जिसका सामने हम सच्चा प्यार मिला हमको हिर्दाय से बोलता था इतना प्यार करते थे इतना प्यार मेरा पिता जी का पास नहीं मिला माता जी का पास कभी नहीं मिलेगा मिला ही नहीं करोर जौनम में मेरा पिता मता मिला लेकिन हमको ऐसा प्यार नहीं मिला इतना प्यार नहीं मिला जो सिल्व सगर महरा जी हमको दिये है इसलिए मैं आभारी हूँ मेरे लोको कुता का मापी आना परेगा इधा कुछ भी हालत पैदा हो जाए मैं आने के लिए त्यायर हूँ इधार आएं कुछ भी हो जाए हमको सन्मान नहीं चाहेगे पैसा नहीं चाहेगे लेकिन कीपा लेने के लिए हमको आना परेगा इतना बड़ा महापूरुश है और भगवान सिकिष्ण चंद्रो अपना दोस्त बंधू सुधा विपपजी का आपास बताए ना हम इज्या प्रयातिभ्याम तपसो पसमयन हुबा तपसो पसमयनुबा तुष्यम सर्व भूताथमा गुरू स्वया जथा बास्तअब गुरुशेबा का दोरा मैं जितना संतुष्ट होता हूं उतना संतुष्ट मैं कि शी भी हालस से हो नहीं पाता बास्ताव गुरु शेवा काली एक बात उठाया था जो गुरु का सेवा करना सद्गुरु का सेवा करना और सद्गुरु से सेवा लेना दोनों एक बात नहीं है बहारी दिश्टी में देखने में एक लगता है अरे महाराज उन्होंने सेवा किया देखो इतना सेवा किया लेकिन पोपाजी बोलते थे सद्गुरु का सेवा करना और सद्गुरु से सेवा लेना दोनों एक बाद नहीं है टोटली अपोसित रियक्शन हो जाएगा किसी का अंदर में बास्तफ गुरु किपा हुआ या नहीं हुआ इसका क्या पहिचान है वाट इस असिंटम वहाइंड इट बास्तफ हमको गुरु किपा मिला कि नहीं मिला कौन इसका विशाय में चर्चा करे कोई बद्द जीव आएगा उसका पैसा बना लिया बड़ा गोदी में बैठा वो क्या बोले कि वाइखनेज महराजी वहिचनव नहीं है ये वहिचनव है ये बोलेगा क्या उसका क्या हक है अधिकार क्या है किसी बद्द जीव का अंदर में क्या हिम्मत है वो कोई वहिष्णव का बिचार करे ये वहिष्णव ये वहिष्णव नहीं है ये तो ठीक नहीं है एक सुद्व वहिष्णव का बिचार एक सुद्व वहिष्णवी कर सकता है बाकी कोई बद्वजीब का हिम्मद नहीं है कि किसी बिष्दव का बारे में बताए कि ये बिष्दव все ये नहीं है ये ऐसा बोलने का हम्बत नहीं है संभब नहीं है किसी का अंदर में बास्तव गुरु किपा हुआ की नहीं इसका पहचन क्या है पूपा जी ने ये सथ गुपत और होसो को खोल के दिया किसी का बाप का हिम्मत नहीं है आस तक नहीं हुआ यह सब बात को खुला अमकुला नेकेट टूथ देख इसको देखके नहीं तो तेरा समने बहुत ठगी आएगा धोके बाज आएगा धोके में पढ़कर अपना जिम्म जिन्दगी को एकदम बरवाद करने का चक्कर में है तू पागल पंती तेरा बहुत साफ़दान हो जा पभपाजी ने बताएं कि देखो आप अगर देखोगे आप अगर देखोगे आप अगर देखोगे किसी सिष्यों का सच्फिक अंदर में गुरुजी का जितना सरे भावनाः विशार ए अदर्सबॉ का अगार गुरुजी का शंपणॉषार आचार न प्रकश्फ हुआ इसको बोलना ने मिला है चाहे दुनिया के लोग उसको मला चड़ाने आए ना आए फड़क नहीं पड़ता दुनिया का अदमी उसको मला चड़ाने आए नहीं आए फड़क नहीं पड़ता जगनाद दोबाजी महाराज का सिश्च बिहारी उसको दुनिया का कोई अद में मला चाराने नहीं आए लेकिन काल बताया बिहारी भागवत पड़ गुरु जी आप जानते हो महां लिखा पड़ा नहीं जानता हो आप भागवत पड़ खोड़ ले भागवत थलके बॉइठा बढ़ पढ़ना सुरू कर दे पढ़ना सुरू कर दि हरी चमतकार पड़ा लिखा नहीं जानता भागवत पढ़ना सुरू कर दि आज से 20 साल पहले कुछी एक इंटरनेशनल संगस्ता हम नाम करना नहीं चाहता किसी इंटरनेशनल संगस्ता से बाईशनल संगस्ता वो लोग बोलता है बाईशनल संगस्ता उदार से मेरा गुरुजी का पास एक question लिखाया था, बहुत सारे question उसमें एक क्वेस्चन बड़ा वाइटल है तब मैं अफिस में मोधुच थे, कम्प्यूटर लेके, और रात को गुरुजी का सेवा करते थे, पूरा रात, सेवा तो नहीं हो पाता है, यह एड़ेडेस्मेंट है, सेवा तो नहीं करतो अदेश है, वहां नोकर कमाफिक रह जा क्या हमारा गोडिया माटा या हमारा गोडिया समाज है, इसमें की रित्तिक सिस्टेम है महराज, तब हम महराज नहीं थे, अब भी महराज नहीं है, तो वह लोग एप क्वेस्टेन लेके आए, कि महराज हमारा इदर की रित्तिक सिस्टेम है, क्या की गुरुजी मर जाए, क से समाज में है हमने बड़ा हैरान हो गिया एक क्वेस्टिन लेके फिर भी आंतर से गुरु जी हमको उत्तर दिये जो हमारा रित्तिक सिस्टम नहीं है फिर भी हम वो लोग को लेके गुरु जी का सामने के गुरु जी बोले नहीं हमारा रित्तिक सिस्टम नहीं है रित्तिक से मर जाने के बाल गुरु जी किसी को election करके जाए किसी किसी जाएगा election के दारा भी गुरु जी गुरु निन्ने होता है और कभी-कभी गुरु जाने का पहले किसी को बना के जाता है जब देखता है उसका अचारा तो तो मुटा मुटी ठीक है काल भी एक कहानी बता था ये गुरु जी बोले हम तो किसी को नहीं देख रहा हूँ अब बहुत है महा तो आपका तो सोसाइटी ब्रिकडाउन हो जाएगा धंस हो जाएगा होने दे सिचोईतन महापव का इच्छा से मेरा संस्ता संगठीत हुआ अगर ठाकूजी का इच्छा के धंस हो जाए लेकिन किसी नालाइक को मैं आचार्जू बना के जाओं समाज का लाखो लाखो आदमी का अमंगल बना के जाओं ये मेरा लिए संभव नहीं है संभव नहीं है काल बताया था गोवरिय समाज में बिशेश करके सारस्वत गोवरिय समाज में जो लोग भक्तिविनों धारा में अवस्तित है कौन भक्तिविनों धारा में है कौन नहीं है इसका पैचान क्या है किसी भी हालत पैदा हो जाए उसमें अपना बिचार वईशित्व सिद्धान तो आदोर्सों से पीछे नहीं हटेगा समझा मेरा बात किसको समझोगे कि गोरियम अटका है और देखो कि हर हालत में मरने का हालत पैदा हो गया फिर भी बोलेगा मेरा ये सिद्धान तो है ये विचार है पहुपाद भक्तविन तो को एक विचार है इसे हम पीछे नहीं जाएंगे तेरा कुछ भी इच्छा है कर ले मेरे को हटा दे इदर से कुछ भी कर दे मेरे को सवापति का असन में बैठा या तो बाहर फेग दे हम अपना सिद्धान तो विचार को चेंज नहीं करेंगे एक उधारन हम देंगे मिसाल जिसके द्वारा आपका डिमाग घुम जाए वो भी उधारन किसने दिया शाक्षाद अद्धवी तो गुस्वाई महापव तो बहुत सारे दिये अद्धवी तो गुसाई का एक उधारन दे दे सिला अद्धवी तो गुसाई ऐसा नहीं हो न जाइ चहिए मैपमेडिक साँ महापिक मैपमेडिस का जैसे फॉर्मूला है हम फॉर्मूला बता रहे हूँ इसको डिटेल्ज दिसकासन का टाइम नहीं है काल से मैं फॉर्मूला बता रहा हूँ डिटेल्स नहीं बताए इसमें एक बिश्यस है ये एक एक बिचार जो है गोरिय मटका वा सरस्वत गोरिय संप्रोदाय का ये बिचार को उपर जो टीके रहे काल भी बताता है ना पोपाद बताते हैं कि दुनिया का आदमी मेरा खिलाप हो जाए फिर भी मैं हमारा सद्गुरू चरन का छट्रोचाय में खड़ा होकर इसी सुत्व का निर्विक प्रबोचन करते रहे चाहे तो रहे चाहे मेरा समने आ नहीं तो चले जा यही बात को हम कहेंगे निर्विक होकर कोई मारेंगे हमको कुछ करेंगे अपमान करेंगे किसी बात का मेरा बिलकुल परवाहो नहीं है अद्दो तो को साई जी का एक उधारन दे दे इसके द्वारा सारे अचाज्यो महल जितना सारे अचाज्यो सब हैं एक एक जगा सब एक शिक्षा मिलेगा सब तैयर हो जाए पहुपात का भक्तिमिन टोगर आदर्श रो पालन करने के लिए यही मेरा इश्चा है, मेरा फॉरेंज जाने के इश्चा नहीं है, रुपिया पर से करो कुछ करो, कुछ इश्चा नहीं पर एक ही इश्चा है जिए बक्तिमिन टोगर पहुपाती का धारा पुनर आजाए हमारा समाज में हम यह देखे यही इश्चा है, अंतिम इश्चा सिला अद्धोईतु कुसाई जी ने सिला हरिदास ठाकुर जी जो बहारी दिश्चे में जबन कुल में अभिर्भाब है रोज जी जाके प्रशाद देते थे अद्धोट गुसाई जी प्रशाद देते थे, हरिदास ठाकुर रोते-रोते कहते हैं आप इतना वर आचार जी हो समाज में इतना आपका सनमान है, डेजिगनेशन है रोज प्रशाद दे हो मोरे कौन काज रोज आमको प्रशाद दे रहे हो कि क्या अधरकर है आप निंदा का आपका निंदा हो रहा है, चर्चा हो रहा है इसका कोई ध्यान नहीं देते हो अधर्षाद गोसाई जी ने बताए खैर छोरो, आपका इचिंता नहीं है यह तो मेरा चिंता है मैं कभी सास्तों का खिलाव आचरन नहीं करने वाले तो आपका क्या चिंता है आपको चिंता का कुछ नहीं है अधर्षाद गोसाई जी ने बताए आप डरो मत सास्त्रों में जो लिखा है वो ही हम करेंगे और दोई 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 साइनित जीन बताएं सेई आचरी वो जेई सास्त्र मोते कोई सेई आचरी वो जेई सास्त्र मोते कोई तुमी भोजन को रिले कोटी ब्राम्मन भोजन होई इतना ताकत सास्तों को पर इतना विश्वास भरोशा सास्तों विश्यार पर एक दफे अद्वेत्य गुसाई जी का जो पिता जी ये तो दिखावा है नित्य यगत का उसका पिता जी माता जी ये तो कहने का बात है कुबेर जी अद्वेत्य गुसाई जी का पिता जी कुबेर जी महाराज उनके जो जो साद्ध है स्वाद्धो का समय में जो साद्धो पात्रो है उस समय में सांतिपूर में हजारो हजारो जो ब्रामन हैं सब आए सब सास्तो बिशार में लगे हुए हैं निरोपेख्य कोई नहीं है सास्तो विचार किसका अंदर में भास्तो भाया जो निरपक्य है निरपक्य ना है इले धर्मों ना जाय रखने इसका विचार कभी सुन लेना आज टाइम नहीं मिलेगा अदोईदुकसाई जी ने हजारो हजारो ब्रामोन को निमंतन किया सारे आओ और प्रसाद जमाओ हमारे दर प्रसाद जमाओ और किपा करो है तो महापुरूष है तो साक्षाद महाविष्णु महाविष्णु जगत करता मयायाज स्रियति अदहा तस्वात और एवयम अद्धित आचाज्यस्वार हा शाक्षा दिश्ष्वार, मुहापवु शाक्षा दिश्ष्वार, जो ये भगवान भक्त रूब में कोई आबेश रूब में, शाक्त आबेश रूब में हैं, ऐसा, जो अद्धोईत कुसाई जी ने, जो साद्धो पात्रों है, जो साद्धो पात्रों लेके, इतना हजारों कर्मकांडी ब्राह्मन सब को छोड़ के समार्थ ब्राह्मन को छोड़ कर हरिदास्था गुर्गोष हाद्द बत्थो दिये है हाजारो हाजारो ब्राह्मन एकदम स्लोगान दे के चिला कर निंदा करके चले हम इदर हम इदर प्रसाथ पाएंगे नहीं आप हम सबी का निंदन किया अपमान किया हम सब होते हुए आप इनको प्रसाद दिये जबकि नियम है सास्तर में जो जो नियम है जो साद्द पात्र है एक दम उत्तम ब्रामन को देना चाहिए ब्रामन मतलब बैश्णन और रास्यों जोगों में किसको सर्वसर्ष्ष्ण सन्मान मिला था कृष्णों को स्रीशुपाल जी ने गाली दिया यहां भी यह लोग तो गाली देना सुरू करें हम पुसाद पाएंगे नहीं सारे के सारे जुन्डू लगा के चले गए अपमान करके अद्धोई तो कुसाई को अद्धोई तो कुसाई निरव रहे ठाकूर जी का जो इच्छा वह वही होगा लेकिन हम सिद्धान तो भिचा से एक बाल बाल हटेंगे नहीं देखे ठाकूर जी का क्या इच्छा है उसका बात क्या किया ओ लोग राजी हुआ कि आपका उधार से चाल डाल तेल नून सिदा लेके जाए सिदा जानते हो सब जी चाल डाल तेल नून ठीक है ले जाओ आपने आप रोसी कर लो हमारा जी इतना रोसी हुआ हजार अजार अदमी का एक खराब हो जाए हम गंगा में फेक देंगे कोई बात नहीं यह लोग चले गए और रोसी करना तो दूर की बाद है ठाकुर जी का इतना सारे सुन्दर एरेंजमेंट है उसी दिन इतना जहर जंजा हुआ कि तीन चार दस गाउं में किसी जगा आग नहीं मिला सारे आग बुझ गिया किसी जगा किसी गाउं में आग नहीं मिला जो आग लेके और रोसी करना किसी का घर में आग नहीं इतना जहर जंजा हुआ सारे आग बुझ गिया ओ समझ में आया कि इतना गाउं में किसी का बस एक भूद एक आगुन नहीं है आग नहीं है एक तो हैरान की बात है जरूर हम लोग का अपराद हुआ अद्वेतो को सही के चरण में आके बोला खमा मागा सायद हमारा अपराद हुआँ सायद नहीं है चलो हमारा साथ किसका बात जाए चलो जिसका अपमान अपने किया है हमाना अपमान नहीं है एक नामाचार जो का अपराद हुआ है जिस अपराद का अनन्तो काहल में कोई खमा नहीं हो सकता अगर ओ खमाना करे चलो हरिदास्थागुर का गुफा में पहुँचा देखा डंडवद हैरान की बाद है देखा उधार हरिदास्थागुर का गुफा में आग है अग किसी का पाद आग नहीं है रोते रोते डंडवद किया खमा मंगा हमको खमा कर दियो हम लोग को अज्ञान है कर दिया अपराद फिर ओ लोग अद्धोईतोगोसाई जी का घर में आये बले जितना सारे प्रशाद आपका बनाया हुआ था आप तो फेका नहीं गंगा में सब ओही लाओ ठंडा हम खाएंगे पानी लगा के उतना जितना सारे रुसी हुआ था सारे वो प्रशाद सब ब्रह्मन लोग खाके हरी बोल हरी बोल बोल के गिया गौर पे मानन दे हरी हरी बांचाकाल पो दुर्वोसे के पासे इंदु बभशो पती तानंग बावना को विष्णा प्योना